आईए फ्रेंट्स आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि आप कैसे अपने डेबिट कार्ड या फिर एटियम कार्ड को नेड बेंकिंग का यूज़ करके अपग्रेड कर सकते हैं तो फ्रेंट्स मैं इस वीडियो में आगे बने से पहले मैं आपको कुछ चीज़े बताना चाहूंगा कि देखिए डेबिट कार्ड या एटियम तभी आपको अपग्रेड करना चाहिए जब आपको लगता है कि जो अभी प्रेजेंट में आपके पास जो कार्ड है वो आपके यूज़ेज के हिसाब से सही नहीं है जैसे हो सकता है उसकी कैश विड्रॉल लिमिट डेली की हो सकता है पच्चिस हजारों पर आपको इससे ज़्यादा चाहिए या फिर समझ लीजे उसमें आप इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन नहीं कर पारे तो हो सकता है उसके लिए आपको इंटरनेशनल डेबिट कार्ड में अपग्रेट करना पड़े तो जो भी आपकी requirement है उस हिसाब से अगर आपका existing card काम नहीं कर रहा है या आपको वो facility नहीं provide कर रहा है तो friends आपको मैं बताऊँगा इस वीडियो के माधियम से कि आप कैसे net banking का use करके अपने debit card को upgrade कर सकते है तो friends मेरे पास अभी HDFC bank का net banking account है और मैंने लगबख सभी bank की website में यह देखा है net banking जो उनकी facility उसमें देखा है कि debit card को upgrade करने का option वहाँ दिया रहता है और पूरी जनकरी दी रहती है इनके समद लीजिए कि आपका bank ये बड़े bank के comparison थोड़ा छोटा bank है और वो online option नहीं दे रहा तो उस case में friends मैं बोलूँगा कि आप उनकी website पे जितने भी debit card उनलोग provide कर रहे हैं के बार में पढ़ लीजिए और उसके बाद direct bank चले जाईए और वहाँ पर debit card को upgrade करने का आवेधन दे दीजिए तो चली friends मैं अपने account में login होता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे upgrade किया जाता है debit card को तो friends मैं अपने account में login हो चुका हूँ और friends अगर आपके पास अपना net banking का username password नहीं है तो उसके इसमें आपको अपने bank पे जाके net banking की kit के लिए apply करना पड़ेगा username password लेना पड़ेगा और जो भी आप username password लेते हैं या set करते हैं अपने हिसाब से उसको किसी के साथ भी share मत किजिए ये सिर्फ और सिर्फ आपके account के लिए है तो इस बात का ध्यान रखिएगा तो friends मैं net bank में account में login होने के पाद ये cards वाले tab पे आ गया हूँ और friends यहाँ पर देखिए debit card लिखा हुआ है यहाँ पर friends मैं देखता हूँ कि transit के नीचे debit card upgrade लिखा हुआ है तो यह देखिए debit card upgrade लिखा है इस पर मैं click करता हूँ अब friends मुझे अपने उस card number को select करना है जिसको मुझे upgrade करना है तो देखिए friends मेरे account में सिर्फ एक card है आपके account में हो सकता है एक से ज्यादा card हूँ क्योंकि कई लोग ऐसे रहते हैं जो जिनके पाद ज्यादा card रहते हैं एक से ज्यादा तो friends मेरे फिलाल इस account पे तो एक ही debit card है तो मैं इसको select कर लेता हूँ इसके number को select करता हूँ अब देखिए friends यहाँ पर line से एक आपको list दिखेगी जहाँ पर आपको debit card के नाम जैसे यहाँ पर लिखा है platinum debit card उसके अलावा उसकी सालाना fees और उसके अलावा क्या benefits आपको मिले उसके बारे में जनकारी मिलेगी तो देखे friends आप इस page पर जैसा देख रहे होंगे हर card का जो benefit है या feature है वो अलग है तो यह benefit या feature है इनको आप अच्छे से पढ़ दीजिए bank की website में भी इन cards के बारे में पूरी detailed जनकारी रहती है उसको भी अच्छे से पढ़ लिजिए और अगर आपको लगता है कि यह card मेरे लिए सही है तो ही upgrade कीजिए नहीं तो मत कीजिए नहीं तो unnecessary क्या होगा आपको सालाना fees देनी पड़ेगी ज्यादा अभी हो सकता है आपक के account से कटते रहें और आप उस debit card का पूरा फायदा ना उठा पाएं तो जो भी आपको card select करना है friends अपनी usage के हिसाब से तो जैसे समझ लिजिए मैं यह वाला select कर लेता हूँ और यहाँ पर terms and condition आप पढ़ लिजिए समझ लिजिए और इसको मैं agree कर देता हूँ और confirm button पर जै description जरूर पढ़ लिजिए जिससे आपको और clear हो जाएगा कि debit card upgrade करने के लिए क्या-क्या और चीजों की जर्रोत है या क्या-क्या चीज़े आपको ध्यान में रखनी है friends मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर हाँ तो like किजिए share किजिए subscribe किजिए thanks for watching